तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं Nitric Acid बिना Distillation के। सही सुना दोस्तों, हम Nitric Acid बनाने वाले हैं लेकिन बिना Distillation के। हालांकि दोस्तों हमारा जो Nitric Acid होगा ये जो है थोड़ा सा डाइल्यूट होगा, लेकिन इसका इस्तेमाल जो है दोस्तों आप बहुत सारे मेटाथेसिस रिएक्शन यानी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में कर सकते हो। जैसे कि आप इसका इस्तेमाल जो है सोडियम नाइट्रेट बनाने में कर सकते हो, लेड नाइट्रेट बनाने में कर सकते हो, और काफ़ी सारे जितने भी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हैं उनको जो है परफॉर्म करने में इनका इस्तेमाल जो है आप लगभग लगभग कर ही सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कैसे जो है बना सकते हो Nitric Acid बिना Distillation के काफ़ी आसान तरीके से और बिना किसी लेबोरेटरी इक्विपमेंट का इस्तेमाल किए हुए। हालांकि हमने इस वीडियो में एक फ्लास्क का इस्तेमाल किया हुआ है, आप उसके यहाँ पे किसी भी ग्लास के कंटेनर का इस्तेमाल कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो दोस्तों हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा ग्लूकोज का बॉटल लेने से। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते होंगे कि हमारे ग्लूकोज के बॉटल के अंदर काफ़ी सारे कॉपर मेटल के टुकड़े हैं। ये जो कॉपर का सोर्स है मेरा, ये सिंपल कॉपर के वायर हैं जिनको मैंने छील कर छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है ताकि उनका सरफेस एरिया जो है वो बड़ा हो जाए। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते होंगे इस ग्लूकोज के बॉटल के जो कैप है उसमें दो होल्स हैं। ये दो होल्स जो हैं यही सबसे यूज़फुल हैं हमारे लिए। हम सिंपली करेंगे क्या दोस्तों, इन दोनों में से किसी एक होल में, पार्टिकुलरली बड़े वाले होल में हम एक आईवी ट्यूब जो है कनेक्ट कर देंगे। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों कि एक आईवी ट्यूब होता क्या है। ये अक्सर ग्लूकोज चढ़ाने में इस्तेमाल किया जाता है। ये रहा दोस्तों आईवी ट्यूब जो कि आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे बीस रुपये में आसानी से मिल जाएगा। चलिए मैं इसे फाड़ लेता हूँ, उसके बाद दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि आईवी ट्यूब दिखता कैसा है। आपने पार्टिकुलरली इसे देखा ही होगा, मेरे काफ़ी सारे पुराने वीडियोस में मैंने इनका इस्तेमाल किया हुआ है। सो दोस्तों यहाँ पे आपको दो एंड मिलेंगे, एक एंड जो होगा उसके पास प्लास्टिक की नीडल लगी होगी और दूसरा एंड जो होगा वहाँ पे जो है आपको एक लोहे की नीडल लगी हुई होगी जो कि आपके शरीर के अंदर जाती है। अब प्लास्टिक वाली नीडल को आपको इस बॉटल के ढक्कन के अंदर जो है अच्छे से डाल देना है ताकि इसके अंदर जो गैसेस बनेंगी, पार्टिकुलरली नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनेगी, वो जो है इस, अ, दूसरे एंड के थ्रू बाहर आ जाए। यहाँ पे मैंने जो है जो मेटल वाली नीडल थी उसे निकाल दिया है और सिंपली अपना जो प्लास्टिक वाला होल मतलब दूसरा सिरा था उसे ही रखा है। चलिए दोस्तों आप सिंपली करते क्या हैं, इसके अंदर अपना रिएक्शन मिक्सचर डालते हैं ताकि हमारा रिएक्शन जो है चालू हो और हमें नाइट्रोजन डाइऑक्साइड मिलनी स्टार्ट हो। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनाने के लिए यहाँ पे दोस्तों मैं इस्तेमाल करूँगा पोटेशियम नाइट्रेट, कॉपर मेटल जो कि आप देख सकते हो इसके अंदर पहले से है, और थोड़ा सा हाइड्रोक्लोरिक एसिड। यहाँ पे दोस्तों मैं इंडस्ट्रियल ग्रेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड का इस्तेमाल करने वाला हूँ, जिसका इस्तेमाल जो है एज अ टॉयलेट क्लीनर किया जाता है। अगर आप इस हाइड्रोक्लोरिक एसिड को प्योरीफाई करना चाहते हो तो आप Distillation से प्योरीफाई कर सकते हो। चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कैसे जो है आप इसके अंदर जो है रिएक्शन मिक्सचर अपना डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने सिंपली एक बड़ा सा फनल ले लिया है। अब इस फनल की मदद से मैं इसके अंदर डालने वाला हूँ पोटेशियम नाइट्रेट। आप सोडियम नाइट्रेट का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर मैं करीब इस्तेमाल कर रहा हूँ साठ ग्राम पोटेशियम नाइट्रेट का। तो यहाँ पे मैंने साठ ग्राम पोटेशियम नाइट्रेट इसके अंदर डाल दिया है दोस्तों। अब इसके अंदर मैं डालूंगा हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो कि है मेरा इंडस्ट्रियल ग्रेड। इसके ऊपर मैंने पहले से वीडियो बना दी है कि आप हाइड्रोक्लोरिक एसिड कैसे बना सकते हो सल्फ्यूरिक एसिड से, और हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो इंडस्ट्रियल ग्रेड वाला है उसे प्योरीफाई कैसे कर सकते हो, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना दी है, तो आप जाके वीडियो को देख सकते हो। चलिए दोस्तों अब इसके अंदर मैं डालने वाला हूँ concentrated industrial grade hydrochloric acid. चलिए मैं आपको दिखाता हूँ।
यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते होगे ये है हमारा मास्टर क्लीनर, पता नहीं उल्टा सीधा नाम आता रहता है कंपनी का, और ये पीले कलर का मोस्टली होता है, आपको किसी और भी कलर में मिल सकता है लेकिन मोस्टली पीले कलर का ही मिलेगा क्योंकि इसके अंदर sodium salt of tartrazine present होता है, जिस वजह से ये पीला दिख रहा होता है। यहाँ पे दोस्तों मैंने 100 मिलीलीटर निकाल लिया है। अब सिंपली मैं 100 मिलीलीटर हाइड्रोक्लोरिक एसिड को इसके अंदर डाल देता हूँ और उसके बाद दोस्तों हम सिंपली इसे जो है कैप कर देंगे और थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। उसके बाद इसके अंदर से काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस बनने लगेगी। उस नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस को जो है हम पानी में डिज़ोल्व कर लेंगे और हमें मिल जाएगा Nitric Acid. साथ ही साथ थोड़ा सा एच एन ओ टू भी मिलेगा, यानी नाइट्रस एसिड भी मिलेगा, लेकिन नाइट्रस एसिड जो है बाद में टूट जाएगा Nitric Acid में, डिस्प्रपोर्शनेशन होता है। आप नीचे मुझे कमेंट करके बताओ कि डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन क्या होती है और कम प्रपोर्शनेशन रिएक्शन क्या होती है। आप मुझे बता दोगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा मुझे। मैं आपसे कुछ और सवाल भी पूछूंगा तो आप उसे comment section में बता सकते हो अगर आपको पता हो, और काफ़ी अच्छा रहेगा। ये आपके इन्फॉर्मेशन में थोड़ी सी क्या कहते हैं इन्फॉर्मेशन लेवल थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देगा बस। सो दोस्तों यहाँ पे है मेरे पास ठंडा किया हुआ पानी, ये जो है पानी है, नॉर्मल डिस्टिल्ड वाटर है, आप चाहो तो टैप वाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों मैंने डिस्टिल्ड वाटर को ठंडा इसलिए कर दिया है क्योंकि हम एक गैस को जो है डिज़ोल्व करने वाले हैं एक लिक्विड के अंदर, और यहाँ पे हम इस्तेमाल कर रहे हैं हेनरी लॉ का, जो कि ये कहता है कि अगर लो टेम्परेचर आप रखोगे किसी लिक्विड का तो उसके अंदर गैस जो है ज़्यादा डिज़ोल्व होगी, और अगर आप हाई टेम्परेचर रखोगे तो उसके अंदर जो गैस जो है कम डिज़ोल्व होगी। हालांकि यहाँ पे प्रेशर का भी खेल आता है कि अगर आप प्रेशर ज़्यादा कर लोगे तो गैसेस की सोल्यूबिलिटी किसी लिक्विड में बढ़ जाएगी। हालांकि मैं प्रेशर वाला सीन नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे मैं कांस्टेंट एटमॉस्फेरिक प्रेशर के अंदर ही कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं टेम्परेचर को ही घटा बढ़ा सकता हूँ। तो मैंने घटा दिया टेम्परेचर को ताकि इसके अंदर जो है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो डिजॉल्व हो वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में डिजॉल्व हो। और यहाँ पर दोस्तों आपको सिंपली बस इंतज़ार करना है। होगा क्या, यहाँ से नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी और ये होते हुए हमारे इस फ्लास्क के अंदर आएगी और ये डिजॉल्व हो जाएगी और हमें मिल जाएगा Nitric Acid. चलिए दोस्तों मैं सिंपली इंतज़ार करता हूँ, जब ये होने लगेगा तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस बनेगी, जितना आप, आपको लगेगा ना कि ये कंट्रोलेबल ही नहीं है, लेकिन कंट्रोलेबल होता है। चलिए मैं इंतज़ार करता हूँ, उसके बाद जब बनने लगेगा तो मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस करीब 10 मिनट के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लूकोज की बॉटल के अंदर थोड़ा सा आपको ब्राउनिश अपीयरेंस देखने को मिल रहा होगा, और हमारा जो राइट हैंड साइड में फ्लास्क है उसके अंदर थोड़ा बहुत आपको बबल्स देखने को मिल रहे होंगे जो कि हमारे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के ही हैं। चलिए दोस्तों मैं इसे छोड़ देता हूँ ऐसे, और जब अच्छे से बनने लगेंगे बबल्स तो मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है बबल हो रहा है हमारे पानी के सोल्यूशन के अंदर। अब सिंपली दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ अगला साइड जहाँ पे हमारा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है बन रहा है। यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा रिएक्शन जो है सिंपली थोड़ा बहुत जो है बॉईल करने लग रहा है, और इस बॉइलिंग की वजह से यहाँ पे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बन रही है और कॉपर क्लोराइड बन रहा है। यहाँ पे जो है कॉपर नाइट्रेट भी थोड़ा सा बनेगा, लेकिन वो उतना नहीं बनेगा, मोस्टली जो है कॉपर क्लोराइड बनेगा। यहाँ पे दोस्तों आप सिंपली आप देख सकते हो कि हमारे फ्लास्क के ऊपर जो है थोड़ा सा आपको ब्राउनिश अपीयरेंस देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे मैं पूरी जो ट्यूब है उसे इसके अंदर डाल देता हूँ ताकि अच्छे से बबलिंग हो पाए और मोस्ट ऑफ द गैस इसके अंदर डिजॉल्व हो पाए। चलिए दोस्तों मैं इसे पूरा डिजॉल्व कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ फाइनल।
सो दोस्तों यहाँ पे हमारा रिएक्शन जो है कंप्लीट हो चुका है और मैं आपको दिखाता हूँ अगले साइड में कि वहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस बनी थी, जिसकी वजह से हुआ क्या कि हमारा सोल्यूशन जो है थोड़ा सा नीला हो गया है। ये नीला क्यों हुआ है ये आप मुझे बताना कि ये इसके अंदर एक और एसिड बना है जिसकी वजह से ये सोल्यूशन का जो कलर है वो नीला हो गया है। नाइट्रोजन का एक ऑक्साइड होता है जिसका कलर जो है नीला कलर का होता है। आप मुझे बताना कमेंट करके कि वो कौन सा ऑक्साइड होता है। एक और क्वेश्चन इससे पहले पूछा था, उसका भी आंसर आप नीचे comment section में ज़रूर दे देना। तो ये रहा दोस्तों हमारा Nitric Acid और इसके अंदर अभी जो आपको अपीयरेंस देखने को मिल रहा है, जो गैसेस डिजॉल्व है थोड़ा बहुत एक्सेस में वो निकल रही हैं, तो काफ़ी अच्छा अपीयरेंस दे रहा है। यहाँ पर मैं आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ दोस्तों कि ये एक Nitric Acid ही है। यहाँ पे सिंपली मैंने एक छोटा सा बीकर ले लिया हंड्रेड मिलीलीटर का और अपना जो Nitric Acid है इसे मैं इसके अंदर थोड़ा सा डाल देता हूँ। ये देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है कि इसके अंदर से जो बबल्स, जो एक्सेस ऑफ नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है वो एस्केप कर रही है। हालांकि इस सोल्यूशन का जो कंसंट्रेशन होगा करीब दो से तीन परसेंट के आसपास ही होगा। ये रहा मैग्नीशियम रिबन और जैसे दोस्तों मैंने इसके अंदर डाला है Nitric Acid के अंदर, आप देख सकते होगे आपको थोड़ा सा ब्राउनिश अपीयरेंस देखने को मिल रहा होगा जो कि नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस है। यहाँ पे जो है मैग्नीशियम रिएक्ट कर रहा है Nitric Acid से और बना रहा है मैग्नीशियम नाइट्रेट, हाइड्रोजन और एन ओ टू यानी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड गैस। दोस्तों Nitric Acid काफ़ी अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, जिसकी वजह से करता क्या है, ये हाइड्रोजन को ऑक्सीडाइज कर देता है ऑक्सीजन के साथ और बना लेता है एच टू ओ आसान भाषा में। लेकिन दो मेटल्स ऐसे हैं जो कि Nitric Acid से रिएक्ट करते हैं लेकिन हाइड्रोजन गैस ही बनाते हैं, वो वाटर नहीं बना रहे होते हैं, यानी हाइड्रोजन गैस उनसे निकल रही होती है, वो Nitric Acid से हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर सकते हैं। आप उनका नाम जो है नीचे comment section में मुझे ज़रूर बताना। सो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप बना सकते हो Nitric Acid काफ़ी आसान तरीके से बिना किसी लेबोरेटरी इक्विपमेंट का इस्तेमाल किए हुए। आप चाहो तो किसी मतलब शीशे के बॉटल में भी बना सकते हो। सो काफ़ी आसान है दोस्तों इस नाइट इस तरह से Nitric Acid को बनाना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे स्टोर करने के लिए आप किसी एक डार्क बॉटल में स्टोर कर सकते हो। एल्यूमिनियम फॉइल से रैप कर देना क्योंकि इसके अंदर नाइट्रस नाइट्रस एसिड भी है तो वो थोड़ा सा जो है डिकम्पोज करता है। ये जो है ज़्यादा कंसनट्रेटेड नहीं है लेकिन काम करता है। सो ये रहा हमारा Nitric Acid जो कि हमने बनाया हुआ है बहुत ही सिंपल तरीके से बिना किसी लेबोरेटरी इक्विपमेंट का इस्तेमाल किए हुए। ऑब्वियसली एक बीकर और एक एर्लेनमायर फ्लास्क का इस्तेमाल हमने जरूर किया हुआ है। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस Nitric Acid ही, आने वाली वीडियोस में हम बनाएंगे यूरिया नाइट्रेट। और आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं हम आपसे आने वाली एक बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।